विधी विधान के साथ संपन हुई केन आर्थी खबर उत्तर प्रदेश के जनपद बांदा से है जहां पर विश्व हिंदू महासंद गौरक्षा समिती के सोजन्य से केन घाट पर केन जल आर्थी प्रती एक मंगलवार की भाती विधी विधान के साथ हुई संपन केन आर्थी COVID-19 के शासकिया आदेशों का पालन करते हुए आयोजन किया गया आपको बताते चले की गौरक्षा समिती के सदस्यों एवं पदाधिकारियों ने भीशन थंड एवं घने कोहरे के बावजूद केन तट पर अपना सापता हिक केन आर्थी कार्यक्रम जारी रखते हुए यह संदेश देने का काम किया कि परिस्तितिया कैसी भी हो संकल पटल है तो प्रयास रुपते नहीं है मकर संक्रांती का स्नान पर बीटने के बाद तट पर चारो और फूल माला पूजन सामगरी कपड़े बिखरे हुए थे जिन्हें श्रद्धालों द्वारा साफ किया गया इस अफसर पर बबेरू प्रत्यासी घोशित श्री अजय सिंग पटेल वह गौरक्षा समिती के गण्वान्य अतितियों के द्वारा केन आर्ती करके शुभारम किया गया गया गौरक्षा समिती समिती के जिलाध्यक्ष महेश कुमार प्रजापती की अगुवाई में समिती के पदाधिकारियों वह कार्यकरताओं ने जैश्री राम के उद्गोश के बीच आय अतिथियों का फूल गुच्छ बमालाओं से भव्य स्वागत किया गया। प्रत्याशी, श्री पटेल द्वारा आरती में अपनी सक्रिय भागीदारी निभाई गई। यह कार्यक्रम समिती के जिलाध्यक श्री प्रजापती एवं पदाधिकारी गन के सयोजन में हुआ। इस मौके पर आय अतिथियों ने समिती द्वारा की जा रही केन आरती कार्यक्रम की प्रशनसा की। मुख्या अतिथि के तौर पर आय अजय सिंग पटेल प्रत्यासी बबेरु ने अपने संक्षिप्त संबोधन में श्रद्धालों से कहा कि जीवंदाइनी नदिया सदय पूझ जनिये रही है इसलिए इन सभी नदियों को प्रदूशन मुख्त करने की जिम्मेदारी भी हम सब की है। नदियों को पावन बनाने के लिए एक जुट होकर आ गया है और अंत में माननिय पटेल द्वारा विदा होते समय जीत का आशीरवाद मानगा गया। पर किस तरह कारकर मायोजन किया गया है देखें हमारी पार्डी में राष्टवाद और सांस्कृतिक जो हमारी धरोवर है इस पर हमारी पार्डी काम कर रही है और यह हम लोग लगातार यह परंपरा सुरू हुई कि मानियोगी जी मुखमंत्री बने और यहां एक ऐसे जिला परोगर है इसके लिए इनकी आरृती करना हमारा करतब्व है इनकी स्राच्णा सरक्षा और इनकी सुरच्च्छा करना इनको प्रदूसर से मुक्त कराना यही हमारा काम है यह जो कें जीवन धारा ही और जीवन धारा ही जब Надही दो ले माला कौन पहनेगा तो इस जीव अंधारा को बचाने के लिए हम हमाई पार्टी और हमाई सरकार और हम लोग जो आप लोग अगर योगी जी की माला में उस बना के भेजेंगे तो इसके लिए हम लोग काम करेंगे चाहिए केन नदी हो चाहिए हमारे बबेरु छेतर में 15 किलो मीटर पर यमना नदी हैं आगे 15-20 किलो मीटर पर बागे नदी हैं तो हम प्रयास करेंगे कि ये परियावरण से जुड़ी जो भी चीजें हैं खनन पर भी बड़ा चुकि मैं एक किसान का बेटा हूँ न कभी मैंने कोई ठेकेदारी की कहीं गाव में रोड बनाई हो कमिशन खाया हो ऐसा मैंने कारे कुछ नहीं किया कि और खेती का काम किया है और खेती के काम से ही मैंने 25 साल पार्टी की सेवा किया है आज जो मैं आपके बीच में खड़ा हूँ दोहजार बारा में भारती जंता पार्टी से में प्रत्यासी रहा और विपरीद परिस्तितियों में बहुत अच्छा मत मिला इसके बाद मैं मेरे जो दोहजार बारा से और बाइस के बीच का जो दस साल का गैप है उस गैप में दस साल में जो मैंने धैर और आपके सनेह के साथ जुड़ा रहा उसी का परणाम है कि आज प्रत्यासी के रूप में आपके बीच में हूँ मेरे छेदर के आमजन मानस कारकरताओं की सुचिन्तकां की एक आवाज जो एक तरंग बन करके गई और वहां एक किसान के बेटे को भारती भारती जन्ता पार्डी का प्रत्यासी बनाने के लिए केंद्र और प्रदेश देत्रत को इंगित किया और वही कारकरताओं की आवाज टिकट के रूप में मुझको दिया और यह टिकट मेरे छेद के कारकरताओं का है पदाधिकारियों का है सारे पदाधिकारी हमारे प्रत्य प्रत्यासी है, सारे सुप्चिंतक प्रत्यासी है,